आज हम जो पॉइंट कवर करने जा रहे हैं वह है समष्टि अर्थशास्त्र की वर्तमान पुस्तक का संदर्भ, जिसमें हम अर्थव्यवस्था और arthvyavastha ke Prakar के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं अर्थव्यवस्था के बारे में। अर्थव्यवस्था दो शब्दों से बना है, अर्थ और व्यवस्था। अर्थ का मतलब होता है मुद्रा अर्थात धन, और व्यवस्था का मतलब है एक स्थापित कार्य प्रणाली। अर्थशास्त्र शब्द का सबसे पहले उपयोग कौटिल्य द्वारा लिखित ग्रंथ अर्थशास्त्र से मिलता है। सबसे पहले कौटिल्य ने अर्थशास्त्र शब्द का प्रयोग किया था। अब हम जानते हैं अर्थशास्त्र के प्रकार के बारे में। अर्थव्यवस्था को तीन भागों में विभक्त किया जाता है। सबसे पहला है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, उसके बाद है Samajwadi arthvyavastha और तीसरा है मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो चलिए जानते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के बारे में। पूंजीवाद एक आर्थिक व्यवस्था है। इस व्यवस्था में सरकार की बाजार को नियंत्रित करने में कोई खास सक्रिय भूमिका नहीं होती है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन और निर्माण के साधन जैसे कारखाने, मिल, उद्योग आदि मुख्य रूप से निजी स्वामित्व में होते हैं। जिन व्यक्तियों के पास निर्माण के साधन जैसे कारखाने, मिल, उद्योग आदि होते हैं, वो इनसे उत्पादित माल को बेचकर लाभ प्राप्त करते हैं। पूंजीवाद का उदय यूरोप से हुआ और यह 18वीं शताब्दी में औद्योगिक क्रांति के समय सामने आया। स्कॉटिश विचारक आदम स्मिथ पूंजीवाद अर्थव्यवस्था के सिद्धांतों को विकसित करने वाले पहले व्यक्ति थे। स्मिथ मुक्त बाजार व्यवस्था के पक्ष में थे। उनका मानना था कि लोगों को अपनी संपत्ति का निर्माण स्वतंत्र रूप से करना चाहिए। इस तरह पूंजीवाद एक स्वतंत्र आर्थिक ढांचा बन गया। इसने यूरोप के कई देश जैसे यूनाइटेड स्टेट्स, स्विट्जरलैंड, यूएई आदि देशों की वित्तीय स्थिति को बदल दिया और आर्थिक विकास में मदद किया। अब हम जानते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था के बारे में। समाजवादी अर्थव्यवस्था एक ऐसी आर्थिक प्रणाली है जिसमें उत्पादन के सभी साधनों पर सरकार और संपूर्ण समाज का स्वामित्व होता है।
समाजवादी अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रियाओं का संचालन केंद्रीय सत्ता द्वारा सामूहिक हित और कल्याण के लिए किया जाता है। तो सामूहिक हित और कल्याण ये सभी के लिए इन चीज़ों को देखकर किया जाता है। कार्ल मार्क्स द्वारा विकसित समाजवादी विचारधारा से प्रभावित होकर सन 1917 में रूस में क्रांति हुई एवं समाजवादी अर्थव्यवस्था का प्रारंभ हुआ। रूस से प्रभावित होकर चेकोस्लोवाकिया, बुल्गारिया, चीन, युगोस्लाविया, वियतनाम आदि देशों ने इस आर्थिक प्रणाली को अपनाया। वर्तमान में चीन, उत्तरी कोरिया आदि को छोड़कर बाकी देशों ने इस प्रणाली को छोड़ दिया है। अब जानते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था के बारे में। मिश्रित अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जो अलग-अलग बाजार एवं अर्थव्यवस्था का मिश्रण है, जिसमें सार्वजनिक स्वामित्व तथा निजी स्वामित्व का मिश्रण होता है और निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र दोनों का अस्तित्व समान रूप से पाया जाता है। अधिकांश देश मिश्रित अर्थव्यवस्था वाले हैं, जैसे भारत, अमेरिका, इंग्लैंड और कनाडा। किसी भी अर्थव्यवस्था में फर्म और सरकार के अतिरिक्त दूसरा जो बड़ा क्षेत्र होता है उसे पारिवारिक क्षेत्र कहते हैं। यहाँ परिवार से हमारा तात्पर्य है सकल व्यक्तिगत उपभोक्ता जो अपने उपभोग और व्यक्तियों के समूह के उपभोग संबंधित निर्णय संयुक्त रूप से लिया जाता है, क्योंकि परिवार भी बचत करते हैं और कर भी अदा करते हैं। ये लोग फर्मों में श्रमिकों के रूप में कार्य करते हैं और मजदूरी प्राप्त करते हैं। वे सरकारी विभागों में भी काम करते हैं और वेतन प्राप्त करते हैं। कुछ लोग फर्म के स्वामी भी होते हैं जो लाभ कमाते हैं। फर्मों के उत्पादों की जिस बाजार में बिक्री होती है वह सचमुच परिवार की मांग के बिना कार्य कर नहीं सकती। तो ये थे देशीय अर्थव्यवस्था के घटक। लेकिन हमें ये भी याद रखना है, विश्व के सारे देश एक दूसरे देश से व्यापार भी करते हैं। तो यहाँ एक चौथा महत्वपूर्ण क्षेत्र है और वह है देश का बाहरी क्षेत्र। बाहरी क्षेत्र से व्यापार तीन प्रकार से हो सकता है। पहला, जब कोई देश अपने देश में बने वस्तु विश्व के अन्य देशों में बेचते हैं तो उसे निर्यात कहते हैं। दूसरा, जब कोई देश विश्व के अन्य देशों से वस्तुएँ खरीदता है तो उसे आयात कहते हैं। और तीसरा, किसी देश की अर्थव्यवस्था में विदेशी पूंजी का भी प्रवाह हो सकता है अथवा कोई देश विदेशों में भी पूंजी का निर्यात कर सकता है। तो यह थे arthvyavastha ke Prakar और उनके घटक। आशा है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कुछ भी प्रश्न हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।